आज मैं आपको दूंगी करेले की ऐसी सब्जी की जो करेले नहीं भी खाते हैं वो इसको मांग मंग कर खाएंगे आप एक बर इसको ट्राय करके जरूर देखिएगा और आप इसको बार पर बनाएंगे तो आएए देखते हैं इसको बनाने का आसान सा तरीका इसके लिए यहाँ पर मैंने मीडियम साइज के छै करेले लिए हैं और इन करेलों को मैंने बहुत अच्छे से पानी से धो लिया है क्योंकि हम इनके छिलके आज सब्जी में रखने वाले हैं तो बस अब हमें क्या करना है इनमें इस तरह से बीच में चीरा लगाना है या फिर आप कहें इसको स्लिट करना है और इनको हम हलका सा खोल के अंदर से चेक कर लेंगे कि इसमें कोई कीड़ा तो नहीं है और आप देख सकते हैं कि करेले अंदर से एकदम फ्रेश हैं और इसके बीजे जो हैं बिल्कुल भी लाल लगें तो जब करेले खरी तो थोड़ा ध्यान दे कि वो पके करेले ना हो इस तरह के थोड़े से हरे और अच्छे करेले हो तो बस इस तरह से मैंने सारे करेलो को स्लिट कर लिया है और अब मैंने यहाँ पर एक बरतन में पानी गरम किया है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चमबच नमग और आधी टी स्पून हल्दी पाउडर इनको हम हलका सा मिक्स कर देंगे और यह जो सलिट किया हुए करेले हैं यह हम इन में डाल देंगे और गैस की flame को हमें हाँ पर फुल पर ही रखना है और इसमें मैं डाल रही हूं पााँच सूकी हुई लाल मिर्च तो इन मिर्चियों के मैंने बीजे पाहले से ही निकाल दिये थे क्योंकि यह बहुत जादा थीकी थी इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ आज से 10 कलिया लहसुन की 1 टी स्पून जीरा और साथ में डाल रही हूँ 2 टेबल स्पून भरके सूखा हुआ खड़ा धनिया तो यह धनिया डालना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इस रेसिपी में जो धनिया का फ्लेवर आता है वो अमेजिंग होता है तो बस अब हमें क्या करना है इसको दीमे हातों से बस इस तरह से हम मिक्स कर देंगे एक बार और इसको हमें करीब 5-6 मिनिट तक अच्छे से उबालना है तो इसको हमें ओवर कुक नहीं करना है मतलब करेलों को एक दम ऐसा नहीं कर देना है कि गल जाए बस इसको 50-60% तक हमें खुक कर लेना है तो बीच-बीच में आप इसको एक से दो बार चला दे जिससे कि चारो तरफ से एक सार पक सके करेलों को पकते हुए पांच मिनिट ही हुए है और इससे जादा हमें नहीं पकाना नहीं तो यह जादा गल जाएंगे तो बस अब हम क् कोई भी चिम्टा ले ले या फिर आप स्पैचिला ले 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 और इन करेलों को बहार निकाल ले और यह जो बचा हुआ मसालों का पानी है हम इसको चान लेंगे और इसमें से मसाले जो हैं हम अलग कर लेंगे तो बस अब हम इन करेलों और मसालों को हलका सा ठंडा हो जाने देंगे और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी आगे का प्रॉसस तो अब मसाला हलका सा ठंडा हो चुका है हम क्या करेंगे जो यह लाल वाली सुखी मिर्ची थी इसके हम डंठल अलग कर देंगे क्योंकि हमें इसे पीसना है और हम इसको मिक्सी के जार में डालेंगे और सा आप पेस्ट त्यार कर लेंना है तो आप इनको चाहो तो जो भी शेप चाहते हैं आपगो काट लो तो इहां आप देख सकते हैं कि मेरे करेले बीचे मैं वह अर अच्छे कच्चे करेले है और अगर आपको लगता है कि जो आपके करेले हैं उसमें हाड बीजे हैं तो आप इस टाइम पर उन बीजों को हटाने तो यह देखिए मैंने सारे करेले काट लिये हैं और आई अब सबसी बनाते हैं तो यह देखिए मैंने एक पैन लिया है और इसमें मैंने पहले से ही थोड़ा सा ते और इन पे अच्छा सा कलर आने तक हम इनको भून लेंगे तो बीच में आप इनको चलाते जरूर रहें जिससे कि एक सार पक सके तो यह करेलो को मैंने बहुत अच्छे से भून लिया है और आप देखें हलके से गोल्डन कलर के हो गए है तो हम क्या करेंगे इनको इस तरह से तो इस तरह से हलके से दबा के निका लियागा आप जिससे जो इन्होंने ऑईल एबसॉप किया होगा ना वो थोड़ा सा निकल जाएगा तो यह देखें करेलो को मैंने एक बोल में ट्रांसफर कर लिया है और आए फटा फट हम इसके लिए मसाला तयार करते हैं तो यहां प आप डालने से करेले का फ्लेवर ना बहुत ही बढ़िया आता है तो आप इसको स्किप ना करें और अब मैसमें डाल रही हूँ दो प्यास जिसको की मैंने थिनली स्लाइस किया है बस प्यास जालके हमें इसको थोड़ी देर तक भूनना है मतलब इतना भूनना है कि प्यास प्यास को प्यास को बहुत ही बढ़ी है तो आप देखें इसमें से अलका सा कलर आया है मतलब इतना नी भूना है कि अगदब डाउन कर दिया है और अब मैं डाल रही हूं यह वन फोट टीजपून हल्दी पाउडर और इसको डालके भी हम इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे वह पेस्ट मिर्ची और लहसुन और धनिय का जो कि हमने तयार किया था और इसको डालके भी हम प्यास के साथ 2-3 मिनिट तक भूनेंगे तो यह देखे हमारा पेस्ट जो है अच्छे से भून किया है और आप देख सकते हैं कि इसमें थोड़ा थोड़ा सा अमचूर पाउडर यह ड्राय मांगो पाउडर और साथ में डालेंगे सबसे जरूरी चीज वह है नमक तो नमक अस्थमाल हमने अभी नहीं किया था इस स्टेज पे हमें इसमें नमक डालना है और नमक डालने के बाद हम सब चीजों को बहुत अच्छे से बिला देंगे और अब हम क्या करेंगे करेलो को ढख देंगे और इस टाइम मैं गैस की फ्लेम बिलकुल लो पे कर दूंगी और कम से कम इसको साथ से आठ मिनिट तक हम पकने देंगे तो यह देखिए करेलो को पकते हुए थोड़ा सा टाइम हो चुका है और अब मैं आपको इसको खोल के देखाती हूं यह देखिए लग रहे ना कितने मसदार और अच्छी बात यह है कि आप इन करेलो को बना के रख लेगे दो से तीन दिन तक बिल्कुल भी खराब नहीं होते हैं तो आप बताईएगा कि आपको किस तरह के करेले जादा पसंद है कि आप कट के करेले बनाते है यह फ्राइट बनाते हैं या फिर आपको भर्मा करेले जादा पसंद है मुझे तो करेले बहुत पसंद है किसी और जब भी मैं बनाती हूं ना डुष इन को क्लिदम करेले में तो आप ट्राइब करियेगा ए रेसीपी और हमने वीड़ूर बताएगा कि आपको आपको आज